देखिए, इस वीडियो में ना रिव्यू करेंगे flucold af drop के बारे में और इसके बारे में समझेंगे कि डॉक्टर इसको कब प्रिस्क्राइब करते हैं, कितने बड़े बच्चे में देने के लिए कहते हैं, इसकी कितनी डोज दी जा सकती है, क्या ये साइड इफेक्ट करती है बच्चों में और कितने उम्र तक के बच्चों में ये काम करती है। सो वीडियो पूरा देखिएगा। तो भैया देखिए, ये जो दवाइयाँ होती है ना, एलोपैथिक दवाइयाँ होती है, इनको डॉक्टर की सलाह से ही दिया जाता है। डॉक्टर ही इसकी डोज प्रिस्क्राइब करते हैं, इसको कब दिया जाता है ये सब कुछ डॉक्टर ही करते हैं। तो वीडियो का मकसद सिर्फ इन्फॉर्मेशन देने का है, कभी भी सेल्फ यूज नहीं करना है, इस चीज़ का खासकर ध्यान रखना है। सेल्फ यूज नहीं करना है, कोई भी दवा चाहिए, ठीक है, डॉक्टर की सलाह से देना है। जबकि जब बच्चा छोटा होता है तो वहां पर और भी ज़्यादा आपको सख्त रहना चाहिए। अब देखिए, ये पंद्रह एम एल का आता है, साठ रुपये के आसपास मिलता है। वालेस कंपनी इसको बनाती है, वालेस नाम कंपनी बनाती है। इसके अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन आता है, क्लोरफेनिरामाइन, दूसरा आता है फेनिलेफ्रिन। ये दो दवाई इसके अंदर आती है। अब इसके बारे में समझेंगे तो देखिए, सबसे पहले तो इसके अंदर आप देखोगे कि पैरासीटामोल नहीं है, ये इस ड्रॉप की खास बात है। पैरासीटामोल क्यों नहीं है? एक्चुअली होता क्या है कि बच्चे को क्या कि जुकाम खांसी हो जाता है तो उसको बुखार भी आता है, लेकिन जब ड्रॉपर के अंदर पैरासीटामोल होता है ना तो वो एक सौ पच्चीस एम जी में होता है, और अगर बच्चा बड़ा है तो एक सौ पच्चीस एम जी कम पड़ता है। अगर बच्चे के बुखार ज़्यादा है तो बच्चे को बुखार का पैरासीटामोल अलग से दिया जाता है एक सौ पच्चीस एम जी में या ढाई सौ एम जी में, क्योंकि वो जो डोज, उसकी जो डोज होती है ना दिन में तीन से चार बार होती है पैरासीटामोल अगर सिरप दी जाए बच्चों में या ड्रॉप दी जाए। अब इसके अंदर अगर पैरासीटामोल होगा तो अगर आप इसी को ही दोगे तो ये तो सिर्फ दो से तीन बार दी जाएगी, ठीक है, लेकिन बच्चे की बुखार नहीं उतरेगी इसके कारण, क्योंकि पैरासीटामोल आपको कई बार देना पड़ सकता है दिन में तीन से चार बार। तो इसलिए डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करते हैं, बाहर से फिर अलग से पैरासीटामोल देते हैं। कुछ ड्रॉप ऐसी आती है जिसके अंदर पैरासीटामोल इन्हीं के साथ आ जाता है, तो वहां पर बड़ी दिक्कत होती है अगर बच्चे की बुखार ज़्यादा आ रहा है, क्योंकि बाहर से भी दे दोगे और इसके अंदर भी होगा तो वो पैरासीटामोल डबल हो जाता है। तो कहने का मतलब ये है। अब देखिए समझते हैं, ये जनरली बुखार की प्रॉब्लम में काम नहीं आएगी क्योंकि इसके अंदर पैरासीटामोल नहीं है। अगर बुखार है बच्चे का तो पैरासीटामोल इसके साथ में दिया जाएगा दूसरी सिरप में या ड्रॉप में। तो क्लोरफेनिरामिन एक एंटी हिस्टामिन सोल्ट होता है, एंटी एलर्जिक सोल्ट होता है। बच्चे के क्या है कि दोस्तों एलर्जी बन जाती है, जैसे कि खांसी आना, नाक से पानी आना, छींक आना, इस तरीके की जब एलर्जी बन जाती है बच्चों में तो वहाँ पर फिर क्लोरफेनिरामाइन काम आता है। और फेनिलेफ्रिन जो होता है ना, ये डीकंजेस्टेंट होता है, जकड़न में काम आता है, श्वास में दिक्कत है बच्चे के, गला खराब बच्चे के, यानी जकड़ जाता है ना, घुट जाता है बच्चा, घुटन हो जाती है, नाक बंद हो जाता है, तो वहां पर फेनिलेफ्रिन काम आता है। इसको कहते हैं डीकंजेस्टेंट, इसको कहते हैं एंटी एलर्जिक या एंटी हिस्टामिन। एलर्जिक प्रॉब्लम में काम आएगा, घुटन और जकड़न में काम आएगा। तो बच्चे के जब बच्चे के फ्लू हो जाता है, कोल्ड हो जाता है, बुखार, बुखार में तो काम नहीं आएगी, बुखार अगर हो भी जाए तो इसके साथ दूसरी दी जाएगी। तो इस तरह की प्रॉब्लम में चलता है।
अब देखिए जो ड्रॉप है ये छोटे बेबी में दिया जाता है, जैसे कि जीरो साइज से लेके पंद्रह मंथ तक के बच्चों में दिया जाता है, यानी न्यू जन्मा बच्चा भी ले सकते हैं और पंद्रह मंथ तक डेढ़ साल तक का बच्चा इसका यूज कर सकता है। इससे बड़े बच्चों में फिर सिरप चलती है। तो इसकी जो डोज होती है ना, ये बच्चे का बॉडी वेट क्या है उसको देख के ही होती है। बच्चे का बॉडी वेट बहुत ज़रूरी होता है, उसके बाद ही डोज होती है। तो इसकी जो डोज होती है ये जीरो पॉइंट पाँच एम एल अगर बच्चा एक महीने से लेकर तीन महीने तक का है, और अगर बच्चा तीन महीने से लेके छः मंथ तक का है तो जीरो एक एम एल हो सकता है, एक एम एल, ठीक है। ये दिन में दो से तीन बार हो सकती है, ये भी दिन में दो से तीन बार हो सकती है। बच्चा अगर छः महीने से बड़ा है तो वहाँ पर एक एम एल से ज़्यादा भी हो सकता है। तो इस तरीके से ये कैलकुलेटेड की जाती है। बच्चा अगर एक महीने से लेके या एक दिन से लेके तीन मंथ तक का है, वहाँ पर जीरो पॉइंट पाँच एम एल ही दिया जाएगा। तो और अपने डॉक्टर के अकॉर्डिंग देना है, उन्होंने किस तरह से डोज बताई है, डोज ज़्यादा कम हो सकती है। साइड इफेक्ट की बात करते हैं तो देने के बाद बच्चों में देखा गया है कि बच्चे को दस्त लग जाते हैं इसको देने के बाद, या बच्चों के अंदर फ्लूटनेस आ सकती है, गैस बन सकती है, बच्चे को नींद आने में दिक्कत हो सकती है, कोई स्किन एलर्जी भी कर सकती है एलोपैथिक मेडिसिन, इनके साइड इफेक्ट भी होते हैं, लेकिन बहुत ही कम चांस में इसके साइड इफेक्ट होते हैं। अगर बच्चे को साइड इफेक्ट कर रहा है, बच्चे को आराम नहीं आ रहा है, तो आपको डॉक्टर के पास जाके जरूर दिखाना है। तो दोस्तों संपूर्ण रिव्यू था flucold af drop के बारे में। सेल्फ यूज नहीं करना है, डॉक्टरी सलाह से ही लेना है। बहुत बहुत धन्यवाद।